हेलो दोस्तों, आज मैं ऐसे पकौड़े की रेसिपी लेके आई हूँ जिसे देखते ही बचपन की याद आ जाएंगे। तो हम लोग क्या करते थे, खेतों से ऐसे प्याज के पत्ते को तोड़ के ले आती थी और मोटे वाले जो पत्ते होते थे तो उसको बीच में ऐसे कट करके हाथों से और मुंह में डाल के फूंक से इसे बजाते थे तो बहुत ही अच्छा बजता था, बिल्कुल मार्केट वाली पेपी की तरह। तो देखने में बिल्कुल लग रहा है ना पाइप जैसा, हम लोग इसे पाइप भी कहते थे। तो इसके पकोड़े ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और ये हेल्दी भी होते हैं। तो अब मैं प्याज के पत्ते को दो से तीन पानी में अच्छी तरह से धो ली थी और इसके एक्स्ट्रे पानी को निचोड़ के फेंक दी। तो मैं इसे बारीक कट कर लूँगी। तो जब भी कट करें हल्के हल्के हाथों से। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए बातों बातों में प्याज के पको वो पत्ते भी थे <laughs> वो अच्छी तरह से कट गए हैं। तो अब मैं इसे एक कटोरे में उठा लेती हूँ। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी चार बड़े चम्मच के करीब बेसन। उसके बाद दो छोटे चम्मच के करीब चावल के आटे। तो आप बेसन पत्ते के अनुसार डालें। उसके बाद एक छोटी चम्मच के करीब मैं इसमें जमाइन और मंगरेला डाल दूँगी। स्वादानुसार नमक, एक छोटी चम्मच से भी कम लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और मैंने यहाँ पे दो लहसुन और एक हरी मिर्च को कूट ली थी, उसे डाल दूँगी। इससे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है और ये पकौड़े खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो प्याज के पत्ते में बिल्कुल भी पानी नहीं डालनी है और इसे अच्छी तरह से हाथों से मसल मसल के एक डो की तरह रेडी कर लेनी है। तो ये देखिए अच्छी तरह से प्याज के पत्ते जो हैं वो पकौड़े के लिए रेडी हो गए हैं। तो अब मैं यहाँ पे गैस ऑन करके कढ़ाई को रख दी हूँ। तो कढ़ाई में मैं यहाँ पे सरसों तेल का यूज़ कर रही हूँ, उसे डाल दूँगी और ऐसे चारों तरफ करके तेल को फैला लेनी है। तो गैस की फ्लेम को मीडियम में रखें। तो ये देखिए तेल गर्म हो गए हैं। अब मैं प्याज के जो पत्ते थे उसे ऐसे हाथों में ले लूँगी। पहले बॉल्स की तरह बना लेनी है और अंगूठी से दबा दबा के उसे चपटे कर देने हैं। तो देखिए अब मैं एक एक करके इसी तरह करके सारे पकौड़े डालते जाऊंगी तेल में।
तो गैस की फ्लेम को बिल्कुल मीडियम में ही रखें। तो ये देखिए थोड़ी देर प्याज के पत्ते पकोड़े का हो गया, अब मैं इसे पलट लेती हूँ। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने प्याज के जो पत्ते थे उसे उलट पुलट के पका लिए और ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए प्याज के पत्ते के पकोड़े बनके रेडी हो गई है। देखने में बिल्कुल लग रहे हैं ना बढ़िया, और यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी बनती है। तो अभी ये बहुत ही गर्म है, तो गर्म में मैं ही इसे दिखा रही हूँ। तो ये देखिए कितनी खास्ती बनी है। सो चलती हूँ, बाय।